इस तो है लो गाईज इस दीपक कुमार शर्मा और आज मैं लेकर आए हूं आपके लिए कैसी नॉलिज जो आपने अभी तक मतलब की ना बहुत सारे लोगों की कोश्चन है दिमाग में अभी तक बहुत लोगों को इसकी पता नहीं था इसके बारे में पर अब किलियर हो गाई कि राहिए कि सर हम किस तरीके से अपनी इमेजल स्कार बनाने के लिए या फिर किस तरीके से अपनी कहते हैं जो a इमेजिनर्य हम वहां पर लगाएंगे कौनसी थॉट प्रोसेस यूज करते हैं कौनसी डिजाइन ठिंकिंग लगाते हैं वहां पर कि मतलब किस तरीके से हम अपनी इमेजेज यूज करेंगे अभी देखो मेरी जो इमेजेज लगी हुई है कि बैस्ट टूल्स फॉर डिजाइनर तो देखो टूल का यूज करते हुए जो एक माकैनिक होता है उस टाइप की एक इमेज है ठीक है हुई इस डिजाइनर और इवोल्यूशन क्या है तो एर वी आर का इस्तेमाल होने वाला है रेस्पेक्ट करते हैं बुजूर्ग की तो यह देखो तो यह फील निकल के आ रहा है ठीक है और यहां पर लिखा है कि डॉंट बी स्केर्ड ऑफ इसकेल तो इसकेरी फेस है और थोड कौन सी फॉर्ट प्रोसेस लगाते हैं इमेजिस को चूज करने के लिए तो उसके लिए मैं पहले आपको बता दूँ कि आप सबसे पहले नीचे जाएंगे और यहां पर देखेंगे कि मैंने एक मतलब यह बनाया हुआ है कैरोजल की मैं अपनी इमेजिस कहां से निकालता तो जैसे कि आपको पता है कि ना हम जादतर जो यूज कर रहे होते हैं वो कर रहे होते हैं फ्रीपिक यूज फ्रीपिक यूज कर रहे होते हैं उसके लावा कुछ लोग सटरे स्टॉक भी यूज करते हैं जिनके पास लाइसेंस है ठीक है सटरे स्टॉक यूज कर लेते हैं उसके लावा कुछ लोग pixels यूज़ करते हैं pixels.com ठीक है उसके लावा कुछ लोग UNSPLASH यूज़ कर रहे हैं तो अभी मैं इन चार से ही बताता हूं ठीक है तो सटर स्टॉक को सबसे लाश्ट मिले हैं क्योंकि ये पेड है ये फ्री में नहीं मिलती हैं ठीक है तो फ्री वाली म अब कितने क्लेवर हो सकते हैं ठीक है तो यहां पर जाओंगा रिसोरस्स में फ्री और यहां पर यह तो वैक्टर चाहिए तो वैक्टर पिडियर और फोटो यहां पर जाने के बाद मैं लिखूँगा। ठीक है मैं यहां पर कलर्स लिख दिया अभी यहां पर मैं लिखता हूं कलर्स ठीक है और यहां पर भी मैं लिखता हूं कलर्स ठीक है तो अभी अगर मैं यहां पर देखता हूं तो मेरे पास colors से related काफी सारी images आ जाएंगी ठीक है अब यह मेरे उपपर है कि मेरे text के साथ मेरे font के साथ कौन से वाली images अब देखो जैसे यह holy colors है इसको अगर मैं यहां से remove कर दो तो यह वाली image कितनी सही लगेगी उस वाले उसमें carousel में अगर मैं यहां पर यह जो है be clever with your colors इसकी जगए यह वाली image लगा देता तो भी यह बुरी नहीं लग रही थी ठीक है अभी यहां पर आ जाते हैं यह देखो कितनी अच्छी अच्छी images आ जाती है यह वाली image जैसे यह हैं बच्चे ने हाथ उपी की हूँ है यहां पर लिख दूँ अगर मैं be clever with your colors और इसका square निकाल दू कितनी अच्छी लगेगी image ठीक है अब इधर आ जाते हैं इस वाले में इस वाले में आके देख लेते हैं कि कौन सी image अच्छी लग रही है अब यह जैसे यह लेके जा रहे हैं ठीक है इसमें area इतना सारा खाली है तो इसको ऐसे इसको करेंगे image को और यहां पर लिख देंगे space आपके पास बना बनाया है तो इस तरीके से हम अपनी image को यूज कर लेंगे ठीक है और मैं एक दो example देता हूं आपको ताकि अच्छे से समझ में आ जाए जैसे की हम यह लिखा हुआ यहां पर लिखा हुआ है डू यू कीप पोस्टिंग वने daily basis तो अभी आपको समझ में आना चाहिए कि इसमें जो फील आ रही है वर्ड में वह यह है कि क्या आप रोज पोस्ट करते हो अब डेली बेसिस पर पोस्ट करते हो तो पोस्ट करने के लिए क्य आएगा कि पोस्ट से रिलेटिड इमेज होनी चाहिए ठीक है तो यहां पर लिखोंगा मैं पोस्ट पी ओस्ट पोस्ट और यहां पर यह पोस्ट से रिलेटिड इमेज इन्हों ने यहां पर देखो यहां पर लिख दिया ना यह आ गई मैं जिस पोस्ट से रिलेटीड अभी देखो यह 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 जितनी भी में जिस पोस्ट से रिलेटीड है अब कुछ डाक वाली पोस्ट से रिलेटीड है तो यहां पर अभी आप अपलोड लिख सकते हूं पोश्ट और अपलोड बात ही किया ना अभी देखो यहां पर यह आ गई अपलोड से रिलेटिड अब यहां पर मान लो मैं एक इमेज ले लेता हूं यह वाली में ले लेता हूं और यहां पर मैं अब इसकी जगह नहीं अपने कैरोसेल मैं लगादू ठीक इसको रिमॉव करके और अपनी एक कैरोसेल मैं लगा दूँ और यह देखो फील यह उसको देखके कि हाँ यह बात कर रहे है कि do you post on a daily basis ठीक है अभी हाँ पर भी हम लिखते हैं पोस्ट ठीक है तो इस तरीके से हम अपनी images को choose करते हैं पे भी लिख देते हैं हम पोस्ट अके तो अभी देखो यहां पे अब चाहो तो आप इस तरीके की इमेज भी यूज कर सकते हो ठीक है या फिर आप सोशल मीडिया से रिलेटिड भी कोई इमेज यूज़ कर सकते हो तो इस तरीके से हम अपनी इमेज़ को चूज़ करते हैं और यहां पर लगाते हैं अगर अभी भी किसी का कोई सवाल है तो मेरे से पूछ लेना और अदर्वाइज मेरे यह देखो इंस्ताग्राम प्रोफाइल आपके सामने खुली हुई है आई.designguru इसमें जाओ इसमें जाके यहां पर डियम करो मुझे मैसिज करो और इसमें डेली के डेली कुछ ना कुछ नए अपलोड में करता रहता हूं तो वहां पर जाके चेक करो उसके अलावा यहां पर आप देखी रहे हो तो यहां पर मेरा यूट्यूब चैनल है यहां प designguru.com पर जाओ यह मेरी website खुल जाएगी यहां पर यहां पर जाके आप यह देखो यह पहले ही how I make my carousel तो यहां पर जब मैं यहां पर क्लिक करूंगा तो उसके बाद यह मैं अपने page पर पहुंच जाओंगा तो यहां पर मैं पेज पर आगया है यहां पर मैंने इसके बार होगी तो यह सारी चीज़ें तो थैंक यू फर कनेक्टिंग और आपने अगर यह वीडियो भी तक देखी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना क्योंकि फ्यूचर में आपके लिए बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें आने वाली हैं तो थैंक यू थैंक्स अच्छी तोगधर